दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। मैं धर्मेंद्र आज आप लोगों को Rasayan Vigyan पढ़ाने जा रहा हूँ। Rasayan Vigyan में sodium 11 का electronic vinyas, magnesium 12, aluminium 13, silicon 14 का electronic vinyas हमको निकालना है। आज का प्रश्न यह बहुत सहज है, लेकिन यह बोर्ड परीक्षा में इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इसके बगैर जाने हम Rasayan Vigyan की पढ़ाई ठीक से नहीं कर सकते हैं, इसलिए Rasayan Vigyan की पढ़ाई के लिए यह बहुत इम्पोर्टेंट विषय है, इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप लोग इसको समझेंगे। तो हम सबसे पहले sodium ka electronic vinyas निकालेंगे। तो sodium का परमाणु क्रमांक होता है 11। sodium के बाहरी कक्षा में 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इसको निकालने के लिए हम बोरबरी के नियम का प्रयोग करेंगे। बोरबरी का नियम है किसी परमाणु के कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या टू एन स्क्वायर से अधिक नहीं हो सकती है। तो ये है हमारा पहला कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन, पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन, और दूसरी कक्षा में 8 और तीसरी में 18। इस तरह से ये बोरबरी का नियम है। तो हम इसी तरह से पहले लिखेंगे, पहली कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन और दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, 8, दूसरी कक्षा में 8 हो गए तो कितने हो गए, 8 2 10, एक क्या है, एक जो है घट रहा है तो ये अगली कक्षा में जाएगा, एक यहाँ लिखेंगे, इस तरह लिखेंगे। इस तरह magnesium का लिखेंगे 2 8, उसके बाद कितना बच रहा है 2। बोरबरी के नियम के हिसाब aluminium का लिखेंगे 2 8 3, इस तरह लिखेंगे। silicon का लिखेंगे 2 8 4, ये हो गए 10 और 4 14, ये 8 2 10 3 13। इस तरह से हम इसका electronic vinyas लिखेंगे। अब इसका electronic vinyas हम आउफबाउ के नियम के हिसाब से एस पी डी एफ में लिखेंगे। ये कक्षाएं छोटी हैं, ये परमाणु छोटा है, इसलिए इसमें आउफबाउ के नियम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम इसको एस पी डी एफ में लिखेंगे। तो एस पी डी एफ में लिखेंगे one S two, one S two और उसके बाद टू, टू एस टू और ये टू पी सिक्स, तो कितने हो गए 8, और ये थ्री, थ्री एस वन, ये इस तरह हो गया। अगला है magnesium का लिखेंगे one S two, one S two, two S two और पी कितना है सिक्स, छः दो आठ हो जाएगा। इसके बाद three S two, three S two, इस तरह हो गया। aluminium का लिखेंगे one S two comma two S two और टू पी सिक्स। अब हमारा हो जाएगा three S, three S two और थ्री पी वन, इस तरह हो जाएगा। अगला है one S two, two S two टू एस टू और two P two P six और थ्री एस टू और three P three P two. इस तरह से हमारा silicon का electronic vinyas हो जाएगा। यदि हम sodium का एन ए प्लस का electronic vinyas निकालना चाहें तो क्या होगा, यही इलेक्ट्रॉन जो होगा sodium परमाणु एक इलेक्ट्रॉन अपना दान कर देगा, इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, खो देगा, तो इसका electronic vinyas हो जाएगा टू एट टू एट। तो इस तरह हमारा इसका electronic vinyas ये हो जाएगा, ये हमारा छूट जाएगा। इसी तरह से magnesium का एम जी प्लस टू का electronic vinyas हमको लिखना है। यदि इसमें दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, बाहरी कक्षा से magnesium अपना त्याग देता है तो एम जी प्लस टू हो जाता है, तो इसका electronic vinyas क्या हो जाएगा, ये वाला बोरबरी के नियम के हिसाब से, आप बाऊ के नियम के हिसाब से ये हमारा हो जाएगा, ये दो इलेक्ट्रॉन वो खो चुका है। इसी तरह aluminium का A L plus three, A L plus three का इसे तीन इलेक्ट्रॉन खो चुका है, तो इसका electronic vinyas इतना बचेगा और जो है इसका electronic vinyas इतना बचेगा, ये तीन खो चुका है। इसी तरह जो है silicon भी S, S I plus four silicon का बचेगा, ये जो है चार इलेक्ट्रॉन खो देगा, ये बचेगा, और इस तरह से ये। अब देखेंगे sodium, magnesium, aluminium और silicon का सबका electronic vinyas क्या होगा, देखो समान होगा। ये क्या है, ये, ये इसके सम समान है, ये इसके समान है। यदि sodium धन आयन है और magnesium N M G plus two ion है, aluminium प्लस थ्री आयन है और silicon S plus four ion है, तो चार तीनों का electronic vinyas चार, एक दो तीन, चारों का electronic vinyas क्या होगा, समान होगा। अब हम फास्फोरस पंद्रह, सल्फर सोलह, क्लोरीन सत्रह, आर्गन अठारह का electronic vinyas निकालने जा रहे हैं। इसके लिए बोरबरी के नियम दो, आठ, अठारह और बत्तीस का प्रयोग करके हम लगाएंगे। तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं बोरबरी के नियम के हिसाब से, दूसरी कक्षा कक्षा में आठ, तो हो गया ये दस, दस पंद्रह में से दस गया, पाँच, पाँच बच गया, तो पाँच हमारा बच गया, जो कि अभी आठ यहाँ पूरा नहीं हुआ। अगला है दो और क्या है आठ, दस हो गया, सोलह में से दस गया छः, ये छः बचा। इसमें कितने जा सकते हैं, अट्ठारह, आठ या अट्ठारह जा सकते हैं बोरबरी के नियम के हिसाब से। अगली कक्षा हो गई टू एट और ये सेवन, अगला हो गया टू एट एट, ये हमारा अट्ठारह, दस आठ अट्ठारह, ये हमारा बोरबरी के नियम के हिसाब हो गया। अब हम इसको एस पी डी एफ में लिखेंगे, एस पी डी एफ में लिखेंगे फर्स्ट कक्षा में एस वन एस टू और दूसरी कक्षा के टू एस टू और two P two P six, छः दो आठ हो गया। इसके बाद हमारा थ्री थ्री एस टू और थ्री पी फाइव है, तो थ्री और जुड़ जाएगा, फाइव हो जाएगा। अगला है वन एस टू टू एस टू और टू पी सिक्स और ये थ्री एस टू और थ्री पी फोर, इस तरह से लिखते जाएंगे। अगला क्लोरीन का हमारा है one S two, one S two, two S two और P P six, three S two और पी फाइव, ये फाइव हो जाएगा। आर्गन के लिए one S two, two S two और पी टू एस टू और पी सिक्स और थ्री एस टू और पी सिक्स। इस तरह से हम आर्गन का electronic vinyas, क्लोरीन का, सल्फर का, फास्फोरस का लिखेंगे। या अब इसका हम ऋण आयन का भी electronic vinyas लिखना चाहें तो क्या कर सकते हैं, यदि फास्फोरस का पंद्रह होता है, तीन इलेक्ट्रॉन कम होते हैं, इस पर ऋण तीन चार्ज आ जाए, पाँच तीन आठ, तो इसका electronic vinyas क्या हो जाएगा, ये हमारा एट हो जाएगा और ये हमारा पी के स्थान पर क्या हो जाएगा, पी सिक्स हो जाएगा। इसी तरह यदि सल्फर, सल्फर में दो इलेक्ट्रॉन और आ जाए, ये क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। दो इलेक्ट्रॉन आठ आ जाए तो आठ एस माइनस टू, तो इसका electronic vinyas यही टू एट एट हो जाएगा। इस तरह क्लोरीन का एक ऋण आवेश आ जाए, ऋण आवेश का electronic vinyas टू, यहाँ भी एट हो जाएगा। और आर्गन का या अक्रिय गैस है, ये किसी से क्रिया नहीं करता है, इस पे कोई चार्ज नहीं आएगा। तो यदि सल्फर पे माइनस थ्री आवेश आ जाता है तो आर्गन का electronic vinyas सबको मिल जाता है, यानी two eight eight, two eight eight, two eight eight, two eight eight मिल जाएगा। तो इस तरह से।